देश में बीते सप्ताह के कई खाद्य तेल की कीमतों में गिरावट आई है तो कई तिलहनों के भाव में तेजी दिखाई दी। देश के खाद्य तेल तिलहन बाजार में बीते सप्ताह sarson तेल तिलहन, सोयाबीन दाना एवं सोयाबीन तेल, कच्चा पाम तेल एवं पामोलीन तेल कीमतों में गिरावट आई, जबकि बाकी अन्य तेल तिलहनों के भाव में तेजी देखने को मिल रही है। बाजार सूत्रों के मुताबिक पिछले हफ्ते मंडियों में sarson की आवक कम हुई है और सहकारी संस्था नाफेड निरंतर sarson की बिकवाली कर रहा है। इस बिक्री की वजह से सप्ताह में sarson तेल तिलहन के दाम में गिरावट आ। किसान अपनी sarson की ज्यादातर फसल बेच चुके हैं और जो बची हुई फसल है उसे रोक रोक कर ला रहे हैं। आवक में आई यह कमी नाफेड के sarson बिकवाली से पूरी हो रही है। सूत्रों की माने तो बताया जा रहा है कि सोयाबीन प्लांट वालों को जो उपज किसानों से मिलनी थी उसे अब स्टॉकिस्ट खरीद रहे हैं और किसान भी संभल संभल के अपनी उपज ला रहे हैं। इस आवक की इस कमी से सोयाबीन दाना के दाम में काफी सुधार है। दूसरी ओर सोयाबीन की नई फसल में नमी आई है, इसकी वजह से सोयाबीन लूज के दाम में गिरावट है। वैसे तो सोयाबीन तेल के दाम विदेशों में टूटे नहीं हैं, लेकिन जो सोयाबीन तेल यहां अच्छे खासे प्रीमियम पर बिक रहे थे, उस प्रीमियम में कमी आने से सोयाबीन तेल कीमतों में गिरावट नजर आ रही है। वैसे देखा जाए तो दाम कम नहीं है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक मंडियों में मूंगफली MSP से कम दाम पर बिक रहे हैं, लेकिन मूंगफली तेल तिलहन में सुधार है क्योंकि मौसम खराब होने की वजह से आवक कम है। दूसरी ओर किसान भी MSP से अधिक नीचे दाम पर अपनी मूंगफली फसल बेचने को राजी नहीं दिख रहे हैं, जो मूंगफली तेल तिलहन में सुधार का मुख्य कारण है। दूसरी ओर कुछ विशेषज्ञ आयात शुल्क में वृद्धि करने के सरकार के फैसले से खाद्य तेलों के दाम मजबूत होने की संभावना व्यक्त कर रहे थे। सच्चाई उसके उलट है और मूंगफली तेल के दाम बढ़ने की संभावना भी बेबुनियाद है। जो मूंगफली तेल शुल्क वृद्धि के पहले एक सौ साठ रुपये किलो बिक रहा था, वह अब घटकर एक सौ इक्यावन रुपये किलो रह गया है। शुल्क में वृद्धि के बाद तो मूंगफली तेल के दाम में सात से आठ परसेंट की कमी दिख रही है। जानकारों की माने तो पहले जो सीपीओ और पामोलीन प्रीमियम पर बिक रहे थे, उस प्रीमियम के खत्म होने की वजह से सीपीओ और पामोलीन तेल की कीमतों में गिरावट दिख रही है। वैसे देखा जाए तो यह गिरावट विदेशों में नहीं है, जहां बायोडीजल में पाम, पामोलीन का उपयोग बढ़ रहा है। Bureau report, Market Times TV.